उत्तर प्रदेश में जल्द होगी आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की बम्पर भर्ती, भरे जाएंगे बावन हजार पद। यूपी आंगनवाड़ी भर्ती का इंतजार कर रहे उम्मीदवारों के लिए खुशखबरी है। राज्य की योगी आदित्यनाथ सरकार ने बावन हजार खाली पदों पर भर्ती के लिए सिलेक्शन प्रोसेस का पुनर्निर्धारण करते हुए आदेश जारी किया है। जी हां, आपको बता दें कि जारी आदेश के अनुसार अब बाल विकास परियोजना कार्यक्रम के जरिए मिनी आंगनबाड़ी सहायिकाओं आदि की नियुक्ति के दौरान भी ईडब्ल्यूएस आरक्षण का लाभ मिलेगा। बता दें कि 2021 में उत्तर प्रदेश सरकार ने आंगनवाड़ी भर्ती उत्तर प्रदेश anganwadi recruitment 2023 के लिए बावन हजार पदों को भरने का आदेश जारी किया था, लेकिन उस समय आर्थिक रूप से आरक्षण का प्रावधान नहीं अनुस्वार था। मामला कोर्ट में जाने के कारण भर्ती की प्रक्रिया को रोक दिया गया था, लेकिन इस भर्ती उत्तर प्रदेश आंगनवाड़ी भर्ती 2023 के लिए दोबारा नया आदेश जारी किया गया है। जारी नए आदेश के अनुसार अब आंगनबाड़ी भर्ती में एससी, एसटी, ओबीसी कैटेगरी के साथ साथ ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के उम्मीदवारों के लिए भी आरक्षण का प्रावधान कर दिया गया है। आंगनबाड़ी भर्ती पर जारी आदेश के बाद बावन हजार पदों पर भर्ती के लिए रास्ता साफ हो गया है। पिछले दो वर्षों से भर्ती रुकी हुई थी। आपको जानकारी दे दें कि उत्तर प्रदेश आंगनवाड़ी भर्ती anganwadi vacancy 2023 के लिए आवेदन करने वाले उम्मीदवारों अनुसार की उम्र सीमा न्यूनतम 21 वर्ष से अधिकतम 35 वर्ष है। इस बात का खास ध्यान रखें कि आरक्षित वर्ग के उम्मीदवारों को आयु सीमा में छूट दी जाएगी। शैक्षिक योग्यता। जो भी उम्मीदवार आंगनबाड़ी भर्ती के लिए आवेदन करना चाहते हैं, उनके पास किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से दसवीं पास का सर्टिफिकेट होना आवश्यक है। हालांकि कई मीडिया रिपोर्टर्स के अनुसार यह माना जा रहा है कि न्यूनतम योग्यता को बढ़ाकर बारहवीं पास भी किया जा सकता है। दो साल बाद उम्मीदवारों को मिलेगी राहत। जल्द ही उत्तर प्रदेश में आंगनबाड़ी भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। इस भर्ती उत्तर प्रदेश आंगनवाड़ी वैकेंसी 2023 के माध्यम से बावन हजार रिक्त महिला आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के पदों को भरा जाएगा। मंगलवार को जारी आदेश के अनुसार दो साल बाद उम्मीदवारों को राहत मिल सकती है। अधिक जानकारी के पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि भर्ती से संबंधित आने वाली सभी सूचनाएं आप तक आसानी से एक ही मात्रा पहुंचती रहे।